हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study maths 91 में। तो आज की आपकी क्लास आई है हिस्ट्री की। हिस्ट्री आपको स्टार्टिंग से कराई जाएगी, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सब कराए जाएँगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको इस बार एक भी टॉपिक छोड़ना नहीं है क्योंकि आप लोगों के पास समय है, तो आप जीएस को भी अपने साथ लेके चलिए ताकि आप लोग ये ना कह पाएँ कि जीएस में हमारी जीएस कमज़ोर है या मैथ कमज़ोर है। तो आपको पूरे ही टॉपिक कंप्लीट करने हैं, तभी सिलेक्शन हो पाता है, तभी और बच्चों से आगे निकल पाते हैं, ठीक है। क्योंकि सिलेक्शन एक एक नंबर से रह जाता है लास्ट टाइम पे, तो वो नहीं, वो आप लोगों को नहीं होना चाहिए कि मेरा नंबर एक, एक मतलब मेरा सिलेक्शन एक नंबर से रह गया। आप लोगों को क्या करना है, पूरा सिलेक्शन लेना है, मतलब लास्ट तक, और कोई भी कमी नहीं रहनी चाहिए। तो हर सब्जेक्ट को साथ लेके चलना है। चलिए आज की क्लास है आप लोगों के लिए हिस्ट्री की, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। वो भी आपके लिए वन लाइनर है, जो आपको एक बार पढ़ोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको एक बार में याद होंगे, ठीक है। मल्टीपल चॉइस में क्या होता है कि हम एक क्वेश्चन को ही एक बार में कर पाते हैं, इसीलिए मैं आप लोगों की वन लाइनर लेके आई हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो पहली है इतिहास के आरंभिक काल को, मतलब बिल्कुल आराम से है, जो आपका पूरा पाषाण काल है, नव पाषाण काल है, ठीक है, मध्य पाषाण काल है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। तो उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपके हैं ये, तो कैसे है, कहाँ से है, चलिए। इतिहास के आरंभिक काल को क्या कहा जाता है। बाकी इसकी आप लोगों के लिए मैं आपको बता दूं, थ्योरेटिकल वीडियो भी लाई जाएँगी, जो थ्योरी वाली वीडियो होती हैं, जैसे आपके जितने भी प्रसिद्ध युद्ध हैं वो एक वीडियो में करा दिए जाएँगे, जितने भी मतलब जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, जैसे आपका जैन धर्म है, बौद्ध धर्म है, ये सब आपको फेस वीडियो में करा दिया जाएगा, जिसमें मैं खुद करा दूंगी आप लोगों के लिए। तो जो इंपॉर्टेंट होगा उसकी फेस वीडियो भी आएंगी, बाकी आप लोगों के लिए वन लाइनर भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये जानकारी मुझे आपको देनी थी। आप क्लास को स्टार्ट करते हैं। इतिहास के आरंभिक काल को क्या कहा जाता है? पूरा इतिहास के आरंभिक काल को क्या कहा जाता है? जो सबसे आरंभ का काल था उसको कहा जाता है आपका पुरा पाषाण काल। क्या कहा जाता है? पुरा पाषाण काल। अब देखो किस काल में पत्थर के औजार सबसे पहले बनाए गए थे? तो पत्थर के औजार जो थे वो सबसे पहले किस काल में बनाए गए थे? आपके पुरापाषाण काल में ही बनाए गए थे। आपके तीन काल होते हैं, पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल, ठीक है, ठीक है, इस तरह से। तो कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सी सभ्यता है नगर नियोजन के लिए? जहां पर जो सभ्यता थी वो नगरीय सभ्यता थी। कौन सी सभ्यता है? सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो आपकी नगरीय सभ्यता है, ठीक है। कैसी सभ्यता है? सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे स्थित है? देखो सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो जो सिंधु नदी के किनारे जितने भी नगर बसे हुए थे वो क्या आते हैं? वो सिंधु घाटी सभ्यता में आते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा हिस्सा स्थित है? तो कौन सा है? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो कौन सा? मोहनजोदड़ो आपका। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो का स्थानीय स्थानीय नाम क्या था? तो मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या था? मृतकों का टीला, ठीक है। क्या बोलते हैं? मृतकों का टीला।
नेक्स्ट है विशाल स्नान, ये वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि विशाल स्नानागार कहाँ से मिला, कि चूड़ी के साक्ष्य कहाँ से मिले, सेलगढ़ी के साक्ष्य कहाँ से मिले, तो ये सब क्वेश्चन आप लोगों के लिए कराए जाएँगे, ठीक है। तो मोहन विशाल स्नानागार कहाँ मिला था? तो विशाल स्नानागार है ना, सबसे बड़ा स्नानागार जिसे बोलते हैं, तो वो कहाँ मिला था आपका? मोहनजोदड़ो से ही मिला था, ठीक है। देवी माता की पूजा संबंधित थी, जो देवी माता की पूजा की जाती है वो कहाँ से संबंधित थी? तो वो भी कहाँ थी आपकी? सिंधु घाटी सभ्यता से ही संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है, लोथल नामक स्थान पर किस सभ्यता का जहाजी मालघाट था? तो लोथल नामक, ये भी कौन सी सभ्यता का है? लोथल भी सिंधु घाटी सभ्यता का, लोथल, कालीबंगन, ठीक है, ये सब क्या के हैं? सिंधु घाटी सभ्यता के ही हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? किसके लिए प्रसिद्ध था? तो किसके लिए प्रसिद्ध था? मिट्टी के पात्र, यानी मिट्टी के जो बर्तन बनते हैं उसके लिए प्रसिद्ध था। कौन सा? कालीबंगा, ठीक है। वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? जो वैदिक आर्य थे, ठीक है, वो उनका भोजन क्या था प्रमुख? तो उनका भोजन था आपका दूध और इसके दूध और इसके उत्पाद, यानी दूध और उससे बने उत्पाद क्या थे आपके? वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था, ठीक है। वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया? जो वैदिक लोगों द्वारा जो धातु का प्रयोग किया गया था वो तांबा का किया गया था। किसका किया गया था? तांबा का। किन वेदों को संयुक्त रूप से वेदत्रयी कहा जाता है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि वेदत्रयी, वेदत्रयी किन वेदों को कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। अथर्व अथर्व वेद जो है वो इसमें नहीं लिया गया आपका। तो तीन वेद कौन से कौन से? ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। वैसे आप लोगों के चार वेद हैं। अब आपने इसमें क्या क्या और पढ़ना होता है? ऋग्वेद, ऋग्वेद के पढ़ने वालों को क्या कहा जाता है, सामवेद के पढ़ने वालों को क्या कहा जाता है, यजुर्वेद को, ये सब आप लोगों को क्या है डिटेल में। तो देखो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग अपने लिए एक लूसेंट की बुक भी ले सकते हैं। मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ, जिनको एक्स्ट्रा पढ़ना है वो अपने लिए लूसेंट की बुक ले सकते हैं, और लूसेंट की बुक से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो लूसेंट जी, जीएस की बुक ले सकते हैं आप पढ़ने के लिए, ठीक है। चलिए, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद। आर्य आर्य पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे क्योंकि उन्होंने घोड़ा द्वारा चलाए जा रहे रथा का प्रयोग किया था। क्यों सफल रहे? क्योंकि उन्होंने क्या किया था, जो घोड़े द्वारा चलाए जा रहे थे उसके रंथा का प्रयोग किया था, इसलिए वो सफल रहे थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्य पशुचारी लोग थे, यह इस तथ्य से पुष्ट होता है। ऋग, क्यों, कैसे पुष्ट होता है? तो ऋग्वेद में गाय के अनेक संदर्भ हैं। अधिकांश युद्ध गायों के लिए लड़े गए थे। पुरोहितों को दिए जाने वाला उपहार प्राय गाय होती थी, ना कि जमीन। जो पहले जो पुरोहित जो लोग होते थे वो क्या जो उपहार देते थे वो क्या देते थे? जमीन देते थे, वो गाय देते थे, ना कि जमीन, ठीक है। तो ऋग्वेद में गाय के अनेक संदर्भ दिए गए हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है, आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? तो आर्यन जो जनजाति जनजाति जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? ये सप्त सिंधु में। कहाँ पर है? ये सप्त सिंधु में है।
नेक्स्ट है, राज्याभिषेक समारोह का विवरण किसमें किया गया है? जो राज्याभिषेक होता है, मतलब कि जब कोई राजा बनता है तो उसका राज्याभिषेक होता है, तो वो विवरण किसमें किया गया है? तो किसमें किया गया है? ये आपका ऐतरेय ब्राह्मण। किसमें किया गया है? ऐतरेय ब्राह्मण, ठीक है, ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है। जो प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है वो कहाँ से लिया गया है? प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। ये ऋग्वेद से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। किस विदुषी ने वाद विवाद में अज, अजय याज्ञवल्क्य को चुनौती दी थी? किसने, किस विदुषी ने दी थी? तो किसने दी थी? गार्गी ने दी थी, ठीक है। गार्गी की, गार्गी संहिता भी एक पुस्तक है, ठीक है ना। तो किसने दी थी? गार्गी ने। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? तो गौतम बुद्ध का जो जन्म स्थान है वो अंकित किसके द्वारा किया गया है? तो किसके द्वारा किया गया है? अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ के द्वारा। किसके द्वारा? अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ के द्वारा। तो ये याद होना चाहिए, ये स्तंभ ही पूछ लेगा, ये पूछ लेगा रुम्मिनदेई स्तंभ किसके संबंधित है? तो किससे संबंधित है? गौतम बुद्ध के जन्म स्थान से संबंधित है। प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की, की गई थी? तो प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये की गई थी आपकी राजगृह में। कहाँ की गई थी? राजगृह में, ठीक है। बुद्ध का अर्थ है, बुद्ध का अर्थ ही क्या है? बुद्ध का अर्थ है ज्ञान प्राप्ति, ठीक है। बुद्ध का अर्थ क्या है? ज्ञान प्राप्ति। जब भी तो कहते हैं बुद्धि नहीं है उसमें, तो वो क्या होता है? ज्ञान नहीं है, यानी कि उसमें ज्ञान नहीं है एक तरह से। बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा, ये वर्ग थे। बताइए, बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़ा था। पहले किस किस को जोड़ा था? स्त्रियां व शूद्र, इनके लिए सब बराबर थे। तो इन्होंने ये क्या किया था? अपने साथ जोड़ लिया था दोनों वर्गों को, ठीक है। क्या किया था? दोनों वर्गों को अपने साथ जोड़ लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपका, बौद्ध धर्म किन मतों पर विश्वास करता है? तो बौद्ध धर्म किन मतों पर विश्वास करता है? बौद्ध धर्म कहता है कि दुनिया दुखों से भरी है, यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्माण मिल जाएगा। लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होते हैं, यानी कि अगर हमारी इच्छाएं खत्म हो जाएंगी तो हमारा दुख भी खत्म हो जाएगा। क्योंकि हमारी इच्छाएं क्या होती हैं, आज हमारे पास बाइक है तो कल कार की इच्छा होती है, तो ये इच्छाएं हमारे दुख का कारण होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? तो किसमें की गई थी बौद्ध धर्म में? किसमें की गई थी? आपकी पाली भाषा में, यानी पाली पाठ में। किसमें की गई थी? पाली भाषा में। भारत में सबसे बाद में उत्पन्न होने वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है, तो कौन सा ग्रंथ है जो सबसे बाद में उत्पन्न हुआ था, जो बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? तो वो है बामसा, कौन सा है? बामसाथ पाकसिनी। कौन सा है? बामसाथ पाकसिनी, ठीक है। ये आपका ग्रंथ है बौद्ध धर्म का। बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? तो बुद्ध को जो प्रबोध प्राप्त हुआ था वो कहाँ प्राप्त हुआ आपका? बोध गया में। वो कहाँ प्राप्त हुआ? बोध गया में, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो इच्छा सब कष्टों का कारण है, ये किस धर्म ने कहा था? तो ये बौद्ध धर्म ने कहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर कौन थे? तो महावीर कौन थे आपके? चौबीसवें तीर्थंकर थे। महावीर कौन थे? महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे, ठीक है, महावीर स्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म का पहला तीर्थंकर किसको माना जाता है? तो पहला तीन तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव थे। कौन थे? ऋषभदेव थे। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? ये आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? जैन साहित्य को अंग कहते हैं। क्या कहते हैं? जैन साहित्य को अंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत, दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है। तो दक्षिण भारत में जैन जैन केंद्र है वो कौन सा है? तो वो कौन सा है? श्रवण बेलगोला। कौन सा है? श्रवण बेलगोला। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए, भारत में भारत में सबसे पुराना लौह युग जुड़ा हुआ है। तो भारत में सबसे पुराना लौह युग किससे जुड़ा हुआ है? चित्रित धूसर मृत भांडों के साथ जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? चित्रित धूसर मृत भांडों के साथ जुड़ा हुआ है। मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? तो मगध के जो उत्थान था उसके लिए प्रथम शासक कौन था? तो प्रथम शासक था आपका बिंबिसार। कौन था? बिंबिसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? जो प्राचीन काल था उसमें स्रोत सामग्री लिखने के लिए जो भाषा यूज की जाती थी वो कौन सी थी? आपकी संस्कृत भाषा थी। कौन सी भाषा थी? संस्कृत भाषा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलेक्जेंडर यानी अलेक्जेंडर सिकंदर और पोरस के ने लड़ाई लड़ी थी, तो कौन सी लड़ाई हुई थी उनके बीच में? कौन सी लड़ाई हुई थी आपकी? झेलम लड़ाई हुई थी। कौन सी? झेलम की लड़ाई। यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम है, तो यहूदी जो होते हैं उनके धार्मिक पाठ का नाम क्या है? मूसा साहिब है। कौन सा नाम है? मूसा साहिब। कौन सा? मूसा साहिब। महाभाष्य किसने लिखा था? तो महाभाष्य लिखा था पतंजलि ने। महाभाष्य किसने लिखा था? पतंजलि ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनानियों को भारत से बाहर बाहर किसने निकाला था? तो यूनानियों को भारत से बाहर निकाला था चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? तो बिंदुसार था। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? बिंदुसार था। कौन था? बिंदुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदुसार के समय में अशांति कहाँ थी? जो बिंदुसार था उसके समय में अशांति कहाँ थी? तो अशांति थी आपकी तक्षशिला में। कहाँ थी? तक्षशिला में आपकी। कहाँ? तक्षशिला में। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किसके घटना से आया था? तो अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन कलिंग युद्ध से आया था। कहाँ से आया था? जब कलिंग युद्ध हुआ था तब परिवर्तन आया था। ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि देवना देवना प्रिय के नाम से कौन विख्यात है? तो देवनाम प्रिय से कौन विख्यात है? तो अशोक को ही देवनाम प्रिय कहते हैं। किसको? अशोक को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलिंग युद्ध के बाद किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया था? कलिंग युद्ध के बाद किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया था? तो रॉक एडिक्स, ठीक है, एट्थ ने। किसने? रॉक एडिक्स आपका थर्टीन, ठीक है, रॉक एडिक्स थर्टीन ने, रॉक एडिक्स थर्टीन ने, तेरह है ये, ठीक है, तेरह, ठीक है, थर्टीन ने। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में जो राजदूत यूनानी आया था वो मेगस्थनीज था, ठीक है। ये दरबारी जरूर याद करने होते हैं, कौन सा दरबारी किसके में आया था ये पूछे जाते हैं। इंडिका किसने लिखी थी? तो सबको पता है इंडिका किसके द्वारा लिखी गई है, मेगस्थनीज के द्वारा। इंडिका किसके द्वारा लिखी गई है आपकी? मेगस्थनीज के। तो ये 45 क्वेश्चन है आपके जीके के। और भी क्वेश्चन आपको लाए जाएंगे जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, और, और आप लोगों के लिए इसकी फेस वीडियो भी दी जाएंगी जो आपके एग्जाम में मतलब आपको पूरे बोर्ड पे पढ़ाई जाएंगी, ठीक है। कौन कौन से युद्ध किसके बीच में लड़े गए, कौन जीता, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो जीके जीएस में इंपॉर्टेंट होती हैं। अब बाकी आपको सिलेबस करा दिया गया है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको टॉपिक पढ़ने हैं हर चीज़ का। हिंदी का भी सिलेबस आपको इसलिए बताया गया ताकि आप लोगों को टॉपिक पता हो, और जीएस का सिलेबस भी इसलिए बताया जा रहा है ताकि आप लोगों को टॉपिक पता हो कि कौन सा टॉपिक आ रहा है, कौन सा टॉपिक नहीं आ रहा है। तो आप सिलेबस ज़रूर देखें, ठीक है, क्योंकि जब हम किसी चीज़ की तैयारी करते हैं जब तक हमें सिलेबस पता नहीं होगा तब तक हम तैयारी नहीं कर पाते हैं, तो सिलेबस बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर से कराएंगे आप लोगों को इम्पोर्टेंट चीज़ें, ठीक है। चलिए, जय हिंद, जय भारत।